Hello and welcome to sports fact, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। कहते हैं ना, जब जिंदगी में कुछ अच्छा ना हो रहा हो तो इंतजार करना चाहिए, क्योंकि उससे कुछ और अच्छा होने वाला होता है। ये कहावत कहीं ना कहीं Hardik Pandya के अगर अब तक के करियर की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा सटीक बैठती है, और वो इसलिए क्योंकि एक दौर था ऐसा साल 2019 के बाद से जिस तरीके से Hardik Pandya लगातार परेशान थे अपने फिटनेस को लेकर, और फिटनेस से गहरा नाता, गहरा लगाव रहा है Hardik Pandya का। लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से कमबैक किया है Hardik Pandya ने, आप सोच सकते हैं IPL 2022 में उनको Gujarat Titans IPL 2022 के सीजन की नई टीम की कप्तानी मिली। कप्तानी बेशक Hardik Pandya के लिए नई चीज थी क्योंकि उन्होंने कप्तानी नहीं किया है, उनके पास कप्तानी के गुर नहीं थे, लेकिन महान कप्तानों के साथ खेलने का अनुभव जरूर रहा है, जिसमें सबसे बड़ा श्रेय जो है वो Hardik Pandya ने भी महेंद्र सिंह धोनी को दिया था। अब आप सोच रहे होंगे कि इन सब बातों का आखिर मतलब क्या निकलता है। जी हाँ, तो मतलब आपको बता देते हैं कि IPL में टीम की कप्तानी से लेकर, यानी Gujarat Titans की टीम की कप्तानी से लेकर भारतीय टीम की कप्तानी तक Hardik Pandya का जो सफर है वो बहुत ही उतार चढ़ाव भरा रहा है। और वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हार्दिक के जब आप फिटनेस की बात करते हैं तो उनके लगातार इंजरी की खबर जो आ रही थी, लगातार उस पर कहीं ना कहीं ध्यान जाता है। हार्दिक IPL से पहले भी एनसीए गए थे और वहां फिटनेस टेस्ट प्राप्त किया, उसके बाद आकर टीम की कमान संभाली और उसके बाद जिस तरीके से कप्तानी की पूरे सीजन के दौरान, अब उनके कप्तानी की मिसाल दी जा रही है, उनके कप्तानी की मिसाल पेश हो रही है लगातार। और इस क्रम में कोच राहुल द्रविड़ ने एक बार फिर भरोसा जताया Hardik Pandya पे और Ireland के खिलाफ होने वाले दो T20 मुकाबले के लिए भारतीय टीम की कप्तानी Hardik Pandya को मिली है। लेकिन एक बात और समझनी होगी यहाँ पे, हार्दिक के लिए Ireland का दौरा बहुत ही ज्यादा अहम है। भविष्य के कप्तान के तौर पे Hardik Pandya आपको भारतीय क्रिकेट टीम को लीड करते हुए दिख सकते हैं और इसी क्रम में कहीं ना कहीं राहुल द्रविड़ का भी ये इशारा कि Hardik Pandya जो है उनको लगातार मौके दिए जाएंगे। Hardik Pandya को Ireland के खिलाफ दो T20 मुकाबले को लीड करने का मौका भी मिला है, लेकिन हार्दिक की तरफ से अगर सोची जाए तो हार्दिक को भी इस बात की कहीं ना कहीं उम्मीद ना के बराबर होगी कि एक वक्त ऐसा आएगा कि जहां पे वो IPL टीम की कमान संभालेंगे, टीम ट्रॉफी जीतेगी और उसके बाद हार्दिक का कद कह सकते हैं कि यहां से यहां, यानी इतना लंबा छलांग अगर किसी के करियर में लगे तो सोचे कि उस खिलाड़ी का मनोबल कितना बढ़ेगा और उस खिलाड़ी से उम्मीदें कितनी बढ़ जाएंगी। तो एक तरफ जहां एक शानदार फिनिशर के तौर पे, एक शानदार ऑलराउंडर के तौर पे Hardik Pandya को जाना जाता था, अब एक शानदार कप्तान के तौर पे Hardik Pandya अपनी पहचान बनाने में बहुत हद तक सफल हो चुके हैं। और अगर Ireland के खिलाफ दो T20 मुकाबलों में उनकी कप्तानी अगर चमक गई, क्योंकि उनके पास जो हुनर है, जो अंदाज है अब Hardik Pandya के पास, उससे कहीं ना कहीं किस्मत जो है टीम इंडिया के कसीदे, जो टीम इंडिया के जो कसीदे हैं वो गढ़े जा सकते हैं। और इसलिए Hardik Pandya की कप्तानी पे भरोसा जाता है कोच के तौर पे राहुल द्रविड़ ने। और Hardik Pandya एक तरफ जहां बात की जाए तो हार्दिक खुद उनकी टीम में एक तरफ Hardik Pandya जहां शानदार फिनिशर के तौर पे होंगे, वहीं उनके साथ विकल्प के तौर पे दिनेश कार्तिक, एक शानदार IPL 2022 के सीजन से दिनेश कार्तिक भी उभर कर आए हैं। जिस तरीके से निखरे हैं दिनेश कार्तिक, एक बुझे बुझे से खिलाड़ी के तौर पर उन्हें जाना जाता था, लेकिन जो फिनिशिंग एबिलिटी है अब महेंद्र सिंह धोनी से सीधे तौर पे जो है वो सीधे तौर पे तुलना की जाती है दिनेश कार्तिक की, कि दिनेश कार्तिक के अंदर वो कैपेबिलिटी है जो अब उसको दिखा रहे हैं दिनेश कार्तिक। और इसी के साथ एक और खिलाड़ी जिस खिलाड़ी पे भरोसा जताना कहीं ना कहीं Hardik Pandya के लिए बेहद जरूरी है, वो है ओपनर ईशान किशन के ऊपर। जी हाँ, तो ये तीन खिलाड़ी आयरलैंड के खिलाफ मुकाबले में भी जिनके ऊपर जबरदस्त तरीके से निगाहें टिकी होंगी। पहला नाम ईशान किशन, दूसरा नाम खुद कप्तान Hardik Pandya और तीसरा नाम दिनेश कार्तिक। तो देखना होगा कि क्या Hardik Pandya जिस तरीके से IPL 2022 में अपनी कप्तानी का जौहर दिखाकर सभी क्रिकेट फैंस के दिलों पर राज कर रहे हैं, तो आयरलैंड के खिलाफ दो T20 मुकाबले के दौरान अपनी कप्तानी का जौहर दिखाकर क्या भविष्य में भी टीम इंडिया को लीड करने का जो उनका सपना है वो किस हद तक साकार हो पाएगा, वो इस सीरीज से साफ तौर पे मालूम हो जाएगा। आपको Hardik Pandya की कप्तानी को लेकर क्या कुछ कहना है, कितना भरोसा है कि IPL में जिस तरीके से अपनी टीम को Hardik Pandya ने लीड किया है, अब भारतीय टीम को भी लीड करने में एक अहम भूमिका निभाएंगे और उनको मौके भी लगातार दिए जाएंगे क्योंकि उनके अंदर काबिलियत है और काबिलियत को सिर्फ एक मौके की तलाश होती है। तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें।